हेलो, आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि किसी भी पीडीएफ फाइल को एडिटेबल फाइल कैसे बनाई जाती है, इसके बारे में सीखेंगे। अगर हमारे पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है और हम ये चाहते हैं कि पीडीएफ फाइल को एडिटेबल फाइल बनाई जाए तो ये काम हम offline बहुत ही जल्दी कर सकते हैं। अगर हम पीडीएफ फाइल को offline एडिटेबल फाइल बनाना चाहते हैं तो हमारे पास एम एस ऑफिस 2019 होना चाहिए। अगर हमारे पास एम एस ऑफिस 2003 या 2007 वगैरह है तो हम पीडीएफ फाइल को offline एडिटेबल नहीं बना सकते, क्योंकि इन ऑफिस में पीडीएफ की एक्सटेंशन नहीं होती है। अब हम सबसे पहले offline PDF file को एडिटेबल फाइल बनाएंगे, उसके बाद ऑनलाइन पीडीएफ फाइल को एडिटेबल फाइल बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम पीडीएफ फाइल को offline एडिटेबल फाइल बनाएंगे। तो ये देखो हमारे पास ये एक पीडीएफ फाइल है जिसको नेम दिया गया है ओपी। इस फाइल को हम एडिटेबल फाइल बनाएंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे MS Word को ओपन करेंगे। ये MS Word open किया। ओपन करने के बाद ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद यहाँ पे ओपन कमांड, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्राउज, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम डेस्कटॉप, यहाँ पे क्लिक करेंगे। डेस्कटॉप पे क्लिक करने के बाद ये देखो ओपी नाम की पीडीएफ फाइल यहाँ पे पड़ी हुई है। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा, जिसमें ये लिखा हुआ है कि Word will now convert your PDF file to an editable Word document, this may take a while. तो यहाँ पे ये मैसेज हमें शो करेगा। इसके बाद यहाँ पे हम ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जो पीडीएफ फाइल थी वो यहाँ पे ओपन हो गई है। हम कुछ भी यहाँ पे एडिट करना चाहते हैं तो हम आसानी से कर सकते हैं। सपोज करो हम ये, ये देखो ये जो लाइन है इसको एडिट करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इसको बोल्ड किया, ये बोल्ड हो गई। इसके बाद इसको अंडरलाइन करेंगे, ये अंडरलाइन होगी। अंडरलाइन होने के बाद हम इसका कलर चेंज करेंगे। यहाँ पे गए और यहाँ पे इसका कलर चेंज कर दिया। ये देखो ये कलर चेंज हो गया। अगर हम यहाँ पे कुछ डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये डिलीट किया, ये देखो डिलीट हो गया। फिर लिखना चाहते हैं तो लिख भी सकते हैं, जैसे ये लिखा। तो इस तरह से हम यहाँ पे कुछ भी चेंजिंग कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो हमने ये फ़ाइल बनाई इसको सेव करना चाहते हैं तो हम इस फाइल को सेव भी कर सकते हैं। यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे, इसके बाद सेव पे जाएंगे और यहाँ पे हम इसको नेम देंगे। जैसे ये यहाँ पे नेम लिखा अमित, ये नेम लिखा। नेम लिखने के बाद कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे सेव करना है। यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया, इसके बाद सेव पे क्लिक किया। तो सेव पे क्लिक करने के बाद ये जो फाइल है डेस्कटॉप पे सेव हो गई है। तो इस तरह से हम यहाँ पे किसी भी पीडीएफ फाइल को एडिटेबल फाइल बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद करते हैं। तो ये तो हो गया कि offline हम किसी भी पीडीएफ फाइल को एडिटेबल फाइल कैसे बनाते हैं। अब हम ये सीखेंगे कि ऑनलाइन ये पीडीएफ फाइल है इसको हम MS Word में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे गूगल क्रोम पे क्लिक करेंगे। गूगल क्रोम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे online to PDF. Online to PDF यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पहला लिंक दिया गया है ऑनलाइन PDF कन्वर्टर, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ से हम फाइल को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो यहाँ पे दिया गया है सेलेक्ट फाइल, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे पीडीएफ फाइल रखी हुई है, डेस्कटॉप पे है। यहाँ पे ओपी नाम की पीडीएफ फाइल है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे दिया गया है कन्वर्ट टू, यहाँ पे क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे वर्ड 2007 से लेके यहाँ पे 19, तो ये देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे और यहाँ पे कन्वर्ट लिखा हुआ है, कन्वर्ट पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो ये जो पीडीएफ फाइल है ये MS Word में कन्वर्ट हो जाएगी। ये देखो इसके लिए कुछ टाइम लगेगा। ये देखो यहाँ से ये पीडीएफ फाइल जो है MS Word में कन्वर्ट हो गई है O P dot D O C X. ये यहाँ पे ओ पी नाम की ये वर्ड की फाइल यहाँ पे बन गई है। इसको यहाँ पे हम देखते हैं, इसको मिनिमाइज़ किया तो यहाँ पे हम इसको देखते हैं। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक किया तो डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद ये देखो ओपी नाम की वर्ड की फाइल यहाँ पे बन गई है। यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसको ओपन करते हैं। ये फाइल ओपन की। इसके बाद इनेबल एडिटिंग यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम कुछ भी एडिट कर सकते हैं। ये देखो जैसे इसको हमने अंडरलाइन करना है तो इसको अंडरलाइन कर सकते हैं। ये देखो अंडरलाइन पे क्लिक किया। इसका कलर चेंज करना है तो कलर चेंज कर सकते हैं। ये कलर हमने चेंज किया। चेंज करने के बाद साइज़ इसका बढ़ाना है तो साइज़ बढ़ा सकते हैं। ये देखो साइज़ बढ़ाया, बोल्ड करना है बोल्ड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे कुछ भी चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि किसी भी फाइल को ऑनलाइन और offline एडिटेबल कैसे बनाया जाता है, इसके बारे में सीखा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।